आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज फ़र्स्ट शिफ्ट ट्वेंटी फिफ्थ का फ़र्स्ट शिफ्ट के बारे में बात करेंगे। तो फ़र्स्ट शिफ्ट में आपका आरसी एक्सपेरिमेंट बेस पे था एट क्वेश्चंस था। क्लोज टेस्ट पे छः क्वेश्चन था स्पॉटिंग एरर पे एक था। तो आप लोग बताएँ स्पॉटिंग एरर पे कितना था? सेंटेंस रीअरेंजमेंट पे पाँच था वर्ड यूसेज पे पाँच था वर्ड स्वैप पे पाँच था टोटल थर्टी क्वेश्चंस तो इंग्लिश का लेवल बताया जा रहा है कि ईजी था, ठीक है? तो आप लोग भी बताएँ क्या था। उसके बाद नेक्स्ट हम अगर बात करें D I D I D I भी ईजी था table D I caselet D I थोड़ा हार्ड था कैसलेट डी आई लोग कह रहे हैं, ठीक है? जितना बात हुआ मेरा। तो आप लोग बताएँ कैसलेट डी आई कैसा था डुएबल था या टफ था? सिंप्लीफिकेशन ठीक ठाक था क्वाड्रेटिक क्वाड्रेटिक और एर्थमेटिक तो और क्वाड्रेटिक कितना आया था आप लोग बताएँ कमेंट करके कितना था। तो मैथ्स का लेवल भी ठीक था लेकिन मॉडरेट कहूँगा मैं, ठीक है, इतना इजी नहीं था। उसके बाद अगर यहाँ पर रीजनिंग की अगर बात करें तो रीजनिंग पे एक सेकेंड वेट कीजिएगा। आपका रीजनिंग पे ये रहा, ठीक है। रीजनिंग पे आपका था पजल, फ्लोर फ्लैट पजल था पाँच क्वेश्चंस, सीटिंग अरेंजमेंट था, अनसर्टन नंबर था, सर्कुलर सीटिंग अरेंजमेंट दस क्वेश्चन, इनइक्वालिटीज़ का पाँच, सिलॉक्स का चार, अरिथमेटिक सीरीज़ का पाँच था, वर्ड पेयर का एक था, ब्लड रिलेशन का तीन था और मिसलिनियस दो था, टोटल थर्टी फाइव क्वेश्चंस। तो रीजनिंग का लेवल ठीक ठाक था। तो अगर ओवरऑल देखा जाए, ओवरऑल देखा जाए तो यहाँ पे इंग्लिश का ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव था, ईजी मैं नहीं कहूँगा, मतलब ठीक ही ठाक था, ईजी से थोड़ा हल्का लेवल अप कहूँगा, ठीक है। Quant तो मैं मॉडरेट कहूँगा, ईजी नहीं कहूँगा, ठीक है। अब आप अपने हिसाब से बताएँ कि क्या था। रीजनिंग, रीजनिंग ठीक ठाक मैं ईजी कह सकता हूँ, रीजनिंग आप ट्वेंटी फाइव प्लस बना सकते थे रीजनिंग। तो ओवरऑल अटैम्प्ट सेवेंटी टू सेवेंटी फाइव के बीच में है। तो आप लोग अपना अटैम्प्ट शेयर करें। आज शाम तक नॉर्थ ईस्ट का पूरा अच्छा से कट ऑफ डिटेल में या और पूरा इंडिया का कट ऑफ भी मैं डिटेल में डिस्कस करूंगा। तो चलिए फिर हम लोग मिलते हैं सेकेंड शिफ्ट में। और कोई डाउट हो तो आप लोग कमेंट करके पूछ, पूछ सकते हैं और अपना शेयर कर सकते हैं फ़र्स्ट शिफ्ट में कि आपका अटैम्प्ट कितना रहा है।